हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का UP POLICE की सामान्य अध्ययन की क्लास में। और इसमें जो हम आज टेस्ट नंबर सेकंड लगाएंगे अपना जनरल स्टडी का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को जो है शेयर कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, काला पानी विवाद किससे संबंधित है? तो काला पानी विवाद जो है भारत और नेपाल के बीच जो है है, तो ऑप्शन बी सही आंसर है। नेक्स्ट है, भारत के कुल कितने राज्य पड़ोसी देशों की सीमा से लगे हैं? तो ऑप्शन सी सोलह राज्य जो हैं पड़ोसी देशों की सीमा से लगी है, यानी कि भारत के कुल कितने राज्य पड़ोसी देशों की सीमा से लगे हैं? सोलह राज्य। नेक्स्ट है, भारत में राज्यों की संख्या कुल कितनी है? तो इसमें जो है ऑप्शन बी अट्ठाईस, भारत में कुल जो है अट्ठाईस राज्य हैं। नेक्स्ट है, मैगिनॉट रेखा किन दो देशों के बीच स्थित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मैगिनॉट रेखा जो है जर्मनी और फ्रांस के मध्य स्थित है। नेक्स्ट है, सरक्रीक विवाद, सरक्रीक विवाद किससे संबंधित है? सरक्रीक विवाद जो है ऑप्शन हो जाएगा सी भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। भारत एवं बांग्लादेश के बीच की सीमा रेखा को किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन हो जाएगा डी शून्य रेखा के नाम से। नेक्स्ट है, पाक अधिकृत कश्मीर की राजधानी कौन है? तो ऑप्शन इसका हो जाएगा डी पाक अधिकृत पीओके की राजधानी जो है यहाँ पे मुजफ्फराबाद हो जाएगी। भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बांग्लादेश के साथ। सिल-, सिलोन किस देश का प्राचीन नाम था? तो ऑप्शन बी श्रीलंका का। अड़तीसवीं समांतर रेखा जो है किन दो देशों के बीच सीमा रेखा का निर्धारण करती है? तो सही आंसर है ऑप्शन सी उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के मध्य। भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर के टू हिमालय के किस श्रेणी में स्थित है? तो सही आंसर है ऑप्शन ए काराकोरम श्रेणी में। माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? तो बारह का सही आंसर है ऑप्शन डी नेपाल में। फरक्का विवाद किन दो देशों के बीच स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन बी भारत और बांग्लादेश के बीच। नेक्स्ट है, भारत श्रीलंका के बीच कौन सी जल संधि है? तो सही आंसर है ऑप्शन सी पाक जलडमरू मध्य। किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती? सही आंसर है ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। उनचासवीं समांतर रेखा किन दो देशों के बीच सीमा रेखा का निर्धारण करती है? सही आंसर है ऑप्शन बी यूएसए एवं कनाडा। मांडले जेल कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन डी म्यांमार में। रेडक्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच स्थित है? भारत और पाकिस्तान के बीच। डूरंड किन दो देशों के बीच की सीमा रेखा है? अफगानिस्तान और इसमें जो सही आंसर होगा भारत। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मध्य स्थित है, लेकिन ये जो पहले भारत में ही आती है, पाक पीओके से लगती है, तो पीओके भारत का ही पार्ट है, लेकिन इसमें जो सही आंसर हम मानेंगे नंबर के लिए भारत एवं अफगान सॉरी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मध्य। सियाचिन विवाद किन दो देशों के बीच स्थित है? तो बीस का सही आंसर है बी भारत और पाकिस्तान। भारत से मर, वर्मा यानी कि म्यांमार कब अलग हुआ था? तो सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ सैंतीस में। नेक्स्ट है, चीन के साथ किस राज्य की सीमा स्पर्श नहीं करती? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी मिजोरम। हिंडनबर्ग रेखा किन दो देशों के बीच सीमा रेखा बनाती है? तो ऑप्शन ए जर्मनी और पोलैंड के बीच। भारत के किस राज्य के साथ पाकिस्तान सबसे लंबी सीमा रेखा बनाता है? 24 का सही आंसर है बी राजस्थान के साथ। आराकान योमा पर्वत श्रेणी जो है किस देश में स्थित है? तो सही आंसर है ऑप्शन 25 का डी म्यांमार में। भारत का कौन सा राज्य जो है बांग्लादेश से तीन ओर से घिरा हुआ है? 26 का सही आंसर होगा ऑप्शन बी त्रिपुरा। बहादुर शाह जफर की कब्र कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी सत्ताईस का सही आंसर है ऑप्शन ए यांगून। तो इसकी बहादुर शाह जफर की जो कब्र है वो यंगून में स्थित है। पंजशीर घाटी कहाँ है? तो ये अफगानिस्तान में है। और मैन मैनरहीन किन दो देशों के बीच सीमा रेखा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी भारत और श्रीलंका के बीच। भारत की सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है किस देश के साथ लगी है? तो सही आंसर है ऑप्शन इसका ए भूटान के साथ। एक मिनट, भारत की सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगी हुई है? तो सही आंसर है इसमें अफगानिस्तान, ऑप्शन डी। भूटान नहीं होगा इसमें, अफगानिस्तान होगा सही आंसर। एक मिनट चेक कर लेते हैं। तीस का सही आंसर जो है ऑप्शन डी अफगानिस्तान है।
मैत्री एक्सप्रेस किन के बीच चलती है? तो मैत्री एक्सप्रेस जो चलती है ये चलती है ढाका से कोलकाता के बीच। चीन के साथ भारत की किस केंद्र शासित राज्य की सीमा लगती है? तो लद्दाख की। उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय सेना द्वारा मेघदूत ऑपरेशन कहाँ चलाया गया था? तो इसका जो सही आंसर है तैंतीस का वो हो जाएगा ऑप्शन ए, सियाचिन में। म्यांमार के साथ भारत की जो है किस राज्य की सीमा स्पर्श नहीं करती? तो म्यांमार के साथ भारत की जो है ऑप्शन डी असम की सीमा स्पर्श नहीं करती। तीस्ता नदी जल विवाद किससे संबंधित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी भारत और बांग्लादेश के मध्य। समझौता एक्सप्रेस किन के बीच चलती है? तो समझौता एक्सप्रेस जो चलती है भारत और पाकिस्तान के बीच। बांग्लादेश के साथ कौन सा भारतीय राज्य सबसे लंबी सीमा बनाता है? तो 37 का आंसर होगा बी, पश्चिमी बंगाल। भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो आठ। मैकमोहन किन दो देशों के बीच जो है सीमा रेखा बनाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, भारत और चीन के मध्य सीमा रेखा बनाता है। इस प्रकार जो हमने यहाँ पे 39 टेस्ट के फर्स्ट सेकंड टेस्ट था इसका, UP POLICE के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, आप लोग इसको जो लगाइए। अब यहाँ पे जो है संपूर्ण सौर ब्रह्मांड और सौर हमारा सौर मंडल के बारे में बताया गया है। जैसे कि पृथ्वी को घेरने वाला आकाश ब्रह्मांड कहलाता है और ब्रह्मांड का अध्ययन जो है कॉस्मोलॉजी कहलाता है। ब्रह्मांड में लगातार प्रसार की घटना बिग बैंग कहलाती है और ब्रह्मांड की उत्पत्ति में जो है सर्वाधिक मान्य सिद्धांत महाविस्फोटक सिद्धांत है, यानी कि big bang theory. Big bang के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था तो बेल्जियम के जॉर्ज लेमेंटियर ने, कब? अठारह सौ चौरानवे से छियानवे में। आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक कहा जाता है कॉपरनिकस पोलैंड को, ये पोलैंड के निवासी थे कॉपरनिकस, इनको जो है आधुनिक खगोल शास्त्र का जो है जनक कहा जाता है। सूर्यमंडल सूर्य सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी जो है उसकी परिक्रमा करती है, कहा था कॉपरनिकस ने। पृथ्वी जो है ब्रह्मांड का जो है एक केंद्र है और सूर्य इसकी परिक्रमा करता था, करता है, कहा था टॉलमी ने। ग्रहों के गति के नियम का प्रतिपादन किया था जोहान जोहान्नेस केपलर जर्मनी ने, ये जर्मनी के रहने वाले थे। ब्रह्मांड का लगातार विस्तार हो रहा है यह बताया था एडविन हबल्स ने, कब? 1920 में। सौरमंडल का विकास 4.5 अरब वर्ष पूर्व हुआ था। ब्रह्मांड का मौलिक कण क्या है? Higgs boson. हिग्स बोसॉन जो है ब्रह्मांड का मौलिक कण है और हिग्स बोसॉन का अन्य नाम क्या है? God particles. सर्न कहाँ स्थित है? जहाँ Large Hadron Colliders LHC machine द्वारा 2010 में हिग्स बोसॉन के निर्माण का प्रयास हुआ था जेनेवा में।
ब्रह्मांड की आयु लगभग तेरह बिलियन वर्ष है और ब्रह्मांड का व्यास टेन डी पावर आठ प्रकाश वर्ष है। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है अभिनव तारा का सुपरनोवा। सुपरनोवा जो है मृतप्राय तारे की विस्फोटक अवस्था है और एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी कहलाती है प्रकाश वर्ष। खगोलीय दूरी का सबसे बड़ा मात्रक पार्सेक होता है और एक पार्सेक बराबर होता है 3.26 प्रकाश वर्ष के। एक और प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into ten the power twelve kilometre या nine point four six into ten the power पंद्रह मीटर। आकाशगंगा गैलेक्सी है गैसों गैसों, बादलों, धूलकणों और अरबों तारों का समूह। हमारी आकाशगंगा का नाम है दुग्ध मेखला। हमारा सौरमंडल या सूर्य जिस आकाशगंगा में स्थित है उसे कहा जाता है दुग्ध मेखला। आकाशगंगा की आकृति होती है सर्पिलाकार और आकाशगंगा की सबसे नजदीकी मंदाकिनी का नाम है देवायनी या एंड्रोमेडा। आकाशगंगा मंदाकिनी की सब प्रथम देखा था तो बृहस्पति ग्रह को खोजा था गैलीलियो ने। नेबुला निहारिका है अंतरिक्ष में धूल और गैसों का एक विशाल बादल। नंगी आंखें जो है आंखों से दिखने वाला नेबुला है ओरियंस। पल्सर होते हैं तेजी से घूमने वाले न्यूट्रॉन तारे। ब्रह्मांड का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है पल्सर को। तारों में ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन। सौरमंडल एक दृष्टि में सौरमंडल का मुखिया है सूर्य। सौरमंडल में ग्रहों की कुल संख्या है आठ। सबसे बड़ा एवं बाहरी ग्रह है बृहस्पति। सबसे छोटा ग्रह है शनि। सबसे छोटा जो है ग्रह यहाँ पे है वो होगा बुध मरकरी। दूसरा सबसे बड़ा ग्रह जो है शनि है और सबसे छोटा ग्रह बुध मरकरी है। सूर्य के सूर्य से सबसे निकट ग्रह स्थित ग्रह है बुध। पृथ्वी के जो है निकट सबसे स्थिर ग्रह है शुक्र। सूर्य व पृथ्वी से दूर स्थित ग्रह है वरुण। पृथ्वी के पड़ोसी ग्रह हैं शुक्र एवं मंगल। सर्वाधिक चमकीला एवं गर्म ग्रह है शुक्र। सर्वाधिक ठंडा ग्रह वरुण और नेपच्यून है। वरुण की संख्या जॉन गैलेस द्वारा 1846 में जो है सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह बृहस्पति है। बिना उपग्रहों वाला ग्रह बुध और शुक्र हैं। लाल व हरा ग्रह जो क्रमशः मंगल और वरुण हैं। पीला पीला तथा लाल ग्रह बृहस्पति और पृथ्वी हैं। लेटा हुआ ग्रह अरुण या यूरेनस है। सर्वाधिक गैसों से घिरा हुआ ग्रह अरुण है। यूरेनस की खोज हर्शल ने द्वारा सत्रह सौ इक्यासी में हुई थी। सबसे कम घनत्व वाला जो शनि शनि ग्रह है, पृथ्वी की बहन या सौंदर्य का देवता शुक्र को कहते हैं। भोर का है सांझ का तारा शुक्र या वीनस को कहते हैं। सबसे बड़ा उपग्रह गैनीमेड उपग्रह है। सबसे छोटा उपग्रह हैती।
एक मिनट, सबसे छोटा उपग्रह जो है यहाँ पे डिमोस हो जाएगा और उसके बाद जो है फोबोस एवं डिमोस उपग्रह है मंगल के। शनि का जो है सबसे बड़ा उपग्रह हो जाएगा टाइटन। शनि ग्रह में वलय या छल्लों की संख्या है सात। शनि में रिंग्स की खोजकर्ता थे गैलीलियो। सबसे तेज एवं सबसे धीमा गति से परिभ्रमण करने वाला ग्रह है क्रमशः बृहस्पति तथा शुक्र। सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा करने वाला ग्रह है बुध 88 दिन में। पृथ्वी के विपरीत दिशा यानी कि पूर्व से पश्चिम में चक्कर लगाने वाला ग्रह शुक्र और वरुण। पृथ्वी से निकट तारे का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने में लगा समय 4.2 वर्ष। सूर्य तथा चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में लगा समय है 8.3 सेकंड। भू स्थिर उपग्रहों की ऊंचाई है छत्तीस हजार किलोमीटर। क्षुद्र ग्रह स्थित है मंगल बृहस्पति के बीच। सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह है सेरेस, खोज पियाजी ने। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है चंद्रमा। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी स्थित है चंद्रमा पर। बौना ग्रह है प्लूटो, यम, सेरेस और एरिस। प्लूटो खोज 1930 में टॉम्बगे ने ग्रहों की जो श्रेणी से हटा दिया था इसको 2006 में प्राग बैठक में। तारों का मुख्य घटक है हाइड्रोजन व हीलियम। पृथ्वी का निकटतम तारा है सूर्य। पृथ्वी का जो है सूर्य का निकटतम तारा है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। सबसे चमकीला तारा है साइरस डॉग स्टार। तारे का रंग सूचक होता है उसके ताप का। तारों का टिमटिमाना प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। और ब्लैक होल सिद्धांत दिया था एस चंद्रशेखर ने। एस चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ तिरासी में मिला। वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से जो है ग्रसित होते हैं कहलाते हैं चंद्रशेखर सीमा। चंद्रशेखर सीमा होती है 1.44 सूर्य द्रव्यमान के। तारों की सुंदर आकृति है तारामंडल। तारामंडलों की कुल संख्या है 89। सबसे बड़ा तारामंडल है सेंटोरस, 94 तारे हैं इसमें। सबसे छोटा तारामंडल हाइड्रा है, 868 तारे हैं। ध्रुव तारा भाग है लघु सप्तऋषि का, दिशा निर्धारण में सहायक होता है ध्रुव तारा। ध्रुव तारा सूचित करता है उत्तर दिशा को। धूमकेतु धूल, बर्फ एवं गैस से निर्मित पिंड हैं। 76 वर्षों में दिखाई देने वाला धूमकेतु पुच्छल तारा हैली अंतिम बार 1986 में दिखा था और हैली धूमकेतु पुनः दिखाई देगा वर्ष दो हज़ार बासठ में। नेक्स्ट है जो है आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम है घटते क्रम में बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल और बुध। सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम है बढ़ते क्रम में बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। सूर्य का केंद्र केंद्रीय भाग है केंद्र कोर। सूर्य के केंद्र का तापमान है 15 मिलियन सेल्सियस और सूर्य की सतह का तापमान है 6000 सेल्सियस।
और सूर्य की बाह्यतम परत है किरीट, कोरोना। कोरोना उत्सर्जित करता है एक्स किरणें। सूर्य का दीप्तमान सतह कहलाता है प्रकाश मंडलीय फोटोस्फीयर। प्रकाश मंडल का ऊपरी भाग जो प्रकाशमान नहीं होता है वर्णमंडल या क्रोमोस्फीयर कहलाता है। सूर्य का प्रमुख संघटक है हाइड्रोजन इकहत्तर परसेंट, हीलियम छब्बीस पॉइंट पाँच परसेंट, तत्व अन्य तत्व हैं टू पॉइंट फाइव फाइव परसेंट। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय सनलाइन। सूर्य का आकार जो है पृथ्वी से एक सौ नौ गुना बड़ा है। सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की औसत दूरी one forty nine point five nine eight into ten the power six या one forty nine point six million kilometre है। सूर्य जो है ग्रहण होता है जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है। चंद्र ग्रहण होता है जब पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच में जो है, एक मिनट, चंद्र ग्रहण जब होता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है। चंद्रमा जीवाश्म ग्रह पृथ्वी की एक परिक्रमा करता है सत्ताईस दिन आठ घंटा में लगभग। अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देता है काला और आकाश नीला दिखता है प्रकीर्णन के कारण। तो यहाँ पे जो हमने ये चैप्टर फिनिश किया है और नेक्स्ट चैप्टर जो है टेस्ट के साथ, इसका टेस्ट अगली वीडियो में करेंगे और अगला चैप्टर अगली वीडियो में ही स्टार्ट करेंगे। हाँ, तो आप लोग इसको एक से दो बार जरूर रिवाइज करें। Thank you.